Hello everyone and welcome to onlyias। स्वागत है आपका 26 फरवरी के Prelim Booster News Discussion में। आज देवेंद्र सर किसी वजह से लेक्चर अटेंड नहीं कर पा रहे हैं, आगे से वो उसको कंटिन्यू करेंगे, तो उनके एब्सेंस में सही हमारा काम तो रुकना नहीं चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की डिस्कशन। पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा हमारे प्रारंभ प्रोग्राम के बारे में। प्रारंभ प्रोग्राम अगर आप 28 फरवरी से पहले ज्वाइन करते हैं तो आपको अर्ली बर्ड डिस्काउंट मिल रहा है। आपको अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो एडिशनल डिस्काउंट्स मिल रहे हैं और स्पेसिफिकली 8 दिन तक का आपको मेंटोरशिप प्रोग्राम मिलेगा फॉर मेंटल स्ट्रेंथ एक्सरसाइज। और इसीलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप इसको 28 से पहले ज्वाइन करें, जिसमें आपको पूरी कॉम्प्रिहेंसिव सॉल्यूशन दी जाएगी मेंस, प्रीलिम्स, इंटरव्यू सभी की, एनसीईआरटी वीडियो से लेके आपके test series, current affairs, C set और डाउट क्लियरिंग सेशंस, मेंटोरशिप, सब कुछ इसमें कवर्ड है। तो आप इसकी जानकारी हमारी वेबसाइट पर ले सकते हैं, इस फ़ोन नंबर पर आप और एक्सेस कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की डिस्कशन। सबसे पहला जो आज आर्टिकल है वो बात करता है P eight I petrol aircraft के बारे में। अब ये एयरक्राफ्ट के बारे में जो हमें पता होना चाहिए वो ये पता होना चाहिए कि इसका मैन्युफैक्चरर कौन है, पहली बात। दूसरा, ये किस ब्रांच द्वारा यूज़ की जाएगी, एयरफोर्स, आर्मी या नेवी, क्या करती है ये, और कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन अगर जो बहुत ही ज़्यादा रेलेवेंट है। इसकी रेंज वेंज उतना हमें याद रखना ज़रूरी नहीं है, पर ये चार चीज़ें पता होनी चाहिए। पहली बात कि कौन मैन्युफैक्चरर है, तो बोइंग इसको मैन्युफैक्चर कर रहा है, यानी ये कि अमेरिकन कंपनी है बोइंग, जो बड़े-बड़े जहाज़ भी बनाती है, एयरक्राफ्ट्स, उनकी, उनके शिप्स हैं। दूसरा, ये एक long range maritime reconnaissance and anti submarine warfare aircraft है। मतलब समुद्र में अगर आपको सर्वेलेंस करना है, देखना है कि भाई कोई घुस ना जाए आपके इलाके में या कहाँ क्या मूवमेंट हो रही है, अगर कोई सबमरीन दिख जाए तो उसको भी उड़ा दे वहीं से वो, ऐसा कोई एयरक्राफ्ट चाहिए तो वो है ये P eight one, P eight I patrol aircraft. नाम से क्लियर है, पेट्रोलिंग का काम करता है। बोइंग का एयरक्राफ्ट है, पेट्रोलिंग का काम करता है। इंडियन नेवी ने ऑब्वियसली इसको मंगवाया था। तो 2009 में, बहुत सालों पहले 2009 में एक एग्रीमेंट हुआ था India का यूएसए के साथ कि भाई, और बोइंग के साथ कि India ये खरीदेगा। उस टाइम India दुनिया का पहला इंटरनेशनल कस्टमर था जिसको उन्होंने ये ऑफर किया था। तो ये बड़े ही सफल एयरक्राफ्ट्स माने जाते हैं। तो नेवी को बड़ी आवश्यकता थी इसकी। लॉन्ग रेंज के हैं और 907 किलोमीटर पर आवर की स्पीड तक जा सकते हैं, 1200 नॉटिकल माइल्स कवर करते हैं और दो बिलियन डॉलर के उस टाइम में डील थी, बहुत बड़ी डील थी। अब खास बात यह है कि अभी जब ये डिलीवर हो रहा है तो इसमें एक एडिशनल पॉइंट ये मिल रहा है कि India को इस बार ये जो मिलेगा, इससे पहले भी ये डिलीवर हो चुका है, 2009 के बाद से मिल रहे हैं अलग अलग बैचेस में। पहले India को, जो India का नेवल एयर स्क्वाड्रन है उसके लिए रिक्वायर्ड था ये, तो एडिशनल छः पी एट आई एयरक्राफ्ट्स दो, दो हज़ार इक्कीस में मिले हैं। इससे पहले भी डिलीवर हो चुके हैं। इस बार जो एयरक्राफ्ट मिल रहे हैं उनमें खास बात यह है कि वो इनक्रिप्टेड कम्युनिकेशन सिस्टम्स के साथ मिल रहे हैं। क्यों मिल रहे हैं भाई इनक्रिप्टेड कम्युनिकेशन सिस्टम के साथ? क्योंकि India ने कॉमकासा साइन कर रखा है। क्या है कॉमकासा, ये आपको पता होना चाहिए साथ में। पहली बात, इनक्रिप्टेड कम्युनिकेशन सिस्टम्स क्या होते हैं? इनक्रिप्टेड कम्युनिकेशन सिस्टम्स का मतलब होता है कि ये जो India को शिप्स मिलेंगे, अगर कभी भविष्य में लड़ाई हुई या कोई ज़रूरत हुई, कोई ऑपरेशन हुआ, तो India यूएसए के साथ जो इन्फॉर्मेशन है शेयर कर सकता है इनक्रिप्टेड फॉर्म में।
उसको कोई और व्यक्ति आकर हैक नहीं कर सकता या पढ़ नहीं सकता। अभी तक यूएसए उन्हीं देशों को ये सेवा प्रदान करती थी इंक्रिप्टेड कम्युनिकेशन सिस्टम का, जो उनके साथ उनके फाउंडेशन एग्रीमेंट जिन्होंने कॉमकासा साइन किया होता था। India ने यूएसए के साथ चार फाउंडेशन एग्रीमेंट साइन किए हुए हैं। कौन कौन से? एक है G S O M I A, फिर B E C A recently sign हुआ है, लेमोआ और कॉमकासा। कॉमकासा के अंतर्गत कम्युनिकेशन और सिक्योरिटी एग्रीमेंट हुआ है, जैसे ये कम्युनिकेशन सिस्टम्स बेच सकती है यूएसए जो बाकी लोगों को नहीं बेचती है वो। फिर लेमोआ के अंतर्गत क्या है, लॉजिस्टिक एक्सचेंज है कि एक दूसरे के लेट से नेवल बेसिस है तो वहाँ से जाकर अपना शिप को रिफ्यूल करना है वो कर सकते हैं, कुछ रिक्वायर्ड है तो वो भरा भरवा सकते हैं India के बेसिस पे यूएस, यूएस के बेसिस पे India. फिर एक बीईसीए है जो बेसिक एक्सचेंज है, कॉपरेशन एग्रीमेंट है, रिक्वायरमेंट हुई तो वो कर सकते हैं। और एक general security of military information कि अगर कोई मिलिट्री इन्फॉर्मेशन एग्रीमेंट हुआ कि भाई कहीं पर कोई खतरा है तो मिलिट्री एक दूसरे को इन्फॉर्मेशन देगी कि भाई यहाँ पर बड़ी समस्या आ रही है, आपके लिए खतरा हो सकता है। चारों बेसिक एग्रीमेंट India ने यूएसए के साइन किए हुए हैं, इसीलिए ये अब जो एयरक्राफ्ट डिलीवर हो रहे हैं वो इंक्रिप्टेड कम्युनिकेशन सैटेलाइट के साथ आ रहे हैं। सवाल ऐसा यूपीएससी पूछ चुकी है कि भाई ये जो एग्रीमेंट है कौन सा कब साइन हुआ है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि पहले G S M O I A sign हुआ, बी ई सी ए बिल्कुल रिसेंटली साइन हुआ है। तो ये चारों चीज़ें आपको ये क्लैरिटी भी साथ में होनी चाहिए इस टॉपिक के साथ। आगे बढ़ते हैं, अगला आर्टिकल बात करता है नेटूर पेटी के बारे में। नेटूर पेटी असल में क्या है, तो एक तरह का ऑर्नामेंटल बॉक्स है। ऑर्नामेंटल बॉक्स मतलब जिसमें सजने संवरने का सामान रखा जाता है। तो इसकी खास बात यह है कि ये कंप्लीटली ब्रास से बनता है और केरल और तमिलनाडु में स्पेसिफिकली के इलाकों में काफ़ी प्रसिद्ध है ये। और पहले ये पूरी तरह एक ही लकड़ी का ये पूरा बॉक्स बनाया जाता था, लेकिन अब इसमें थोड़े चेंजेस आ गए हैं। तो काम की चीज़ ये है कि नेटूर पेटी क्या है, it is an ornamental handicraft box, काफ़ी प्रचलित हुआ करता था, ट्रेडिशनल हैंडीक्राफ्ट है केरला का स्पेसिफिकली ये, जिसको लेकर अभी इसको शायद और ज़्यादा मार्केट करने की आवश्यकता है ताकि ये अपनी जो पुरानी पीक है पॉपुलैरिटी की इसको दोबारा टच कर पाए। तो इसमें लोग वैल्यूबल्स जो सोने हीरे जवाहरात होते थे वो भी रखते थे। ये बात हो गई यहाँ। ये कहाँ से आया है, तो नेटूर एक इलाका है जो एर्नाकुलम कन्नौर डिस्ट्रिक्ट केरला में भी है और तिरुनेलवेली डिस्ट्रिक्ट तमिलनाडु में भी है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं फायर रेडी फार्मूला के बारे में। तो यूएनईपी ने, यूएनईपी मतलब यूनाइटेड नेशंस Environment प्रोग्राम ने बोला है कि ग्लोबल जो अभी गवर्नमेंट का सिस्टम है फॉरेस्ट फायर्स को लेके, वाइल्ड फायर्स को लेके, वो काफ़ी गलत तरीके से सेटअप है। इनका मानना है कि भविष्य में और ज़्यादा वाइल्ड फायर्स फैलेंगी। हमने देखा नैनीताल में, उत्तराखंड में, हिमाचल में, इन इलाकों में अक्सर जंगलों में आग लग जाती है। तो क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है तो ये नेचुरल है कि ये बढ़ेगा। तो वर्ल्ड ये जो हमारी यूनाइटेड नेशंस Environment प्रोग्राम है, इसका कहना है कि आपको जो अपना पैसा खर्च करना चाहिए, प्लानिंग होनी चाहिए, ऐसी होनी चाहिए कि 66% यानी एक तिहाई जो है आप प्रिवेंशन पे फोकस करो, ना कि रिस्पॉन्स पे। अभी तक ज़्यादा खर्चा रिस्पॉन्स पे किया जाता है, आग लग जाएगी तब बुझाने में कैसे खर्चा किया जाए, वो पानी कैसे डाला जाए उनके ऊपर, इस पर फोकस होता है सभी देशों का। इन्होंने कहा आपको ज़्यादा फोकस देने की ज़रूरत है प्रिपेयर्डनेस की, प्रिवेंशन की, रिकवरी के ऊपर, कि भाई आग लगी ही ना उसके लिए क्या किया जा सकता है, किस तरह से प्लानिंग की जाए, किस तरह से रिस्पॉन्स प्रिपेयर किया जाए ताकि आग बढ़े ना। आग लग जाने के बाद बुझाना बहुत मुश्किल है, उस पर खर्च करना ठीक है, पर उससे पहले आपको प्रिपेयर्डनेस और प्रिवेंशन पे फोकस करना चाहिए। Prevention is always better than cure, ये तो कहा भी जाता है। तो अभी जो फॉर्मूला है कुछ ऐसा है कि भाई प्लानिंग पे एक परसेंट करो, प्रिवेंशन पे बत्तीस परसेंट करो, प्रिपेयर्डनेस पे तेरह परसेंट करो और रिस्पॉन्स पे थर्टी फोर परसेंट करो। तो रिस्पॉन्स से ज़्यादा प्रिपेयर्डनेस पे फोकस करने की बात की गई है। और अभी वर्तमान में जैसे पता ही है अधिकतर जो खर्च है वो रिस्पॉन्स में किया जाता है कि भाई कैसे आग को बुझाओ, जब लग जाएगी तो हम क्या करेंगे। इनका कहना नहीं, प्रिपेयर करो कि आग लगने से पहले क्या किया जा सकता है, कि अगर हम ताल बना सकते हैं या कोई और तरीके हैं जिससे हम वो वाइल्ड फायर को प्रिवेंट कर पाएँ। तो इनका प्रोजेक्शन है कि 2050 तक 33% तक बढ़ोतरी हो जाएगी वाइल्ड फायर्स में, जो हर साल होती है, और इक्कीस सौ में तो बावन परसेंट की बढ़ोतरी उन्होंने बताई है। तो इनका ऑब्जेक्टिव है कि भाई किसी भी तरह करके जो इंटरनेशनल और रीजनल वाइल्ड फायर्स होती हैं इनको कंट्रोल किया जाए, क्योंकि इसमें बहुत सारी फ्लोरा एंड फौना का विनाश होता है और वाइल्ड लाइफ का बहुत बड़ा नुकसान होता है। तो ये बातें करी हैं किस ऑर्गेनाइजेशन ने, जरा मुझे बताइए, यूएनईपी ने। ठीक है, आगे बात आती है रजाका लेक के बारे में। रजाका लेक असल में इराक में स्थित है। रजाका लेक पहले बड़ा ही इंपॉर्टेंट एक लेक हुआ करती थी इराक के लिए, जहाँ एक तरह का टूरिस्ट स्पॉट वो हुआ करता था। और यहाँ से एक यूफ्रेटिस नदी बहती है इराक से, तो यूफ्रेटिस नदी के पानी से भी इसको भरा जाता था, इरिगेशन का भी काम यहाँ से होता था। लेकिन अब ये पूरी तरह से सूख चुकी है। अब इराक कहाँ पर है, लोकेशन ज़रा देख लीजिए, ये रहा इराक। इसके बॉर्डर पे कौन कौन से देश लगते हैं, ऐसे क्वेश्चन अक्सर आ जाते हैं। इराक के बड़े शहर कौन कौन से हैं, ठीक है, क्या जो ये आपका बगदाद है वो किस नदी के किनारे, ऐसे क्वेश्चन अक्सर आ जाते हैं। तो इराक के आसपास जो कंट्रीज़ हैं, सऊदी अरेबिया है, जॉर्डन है, सीरिया है, ईरान है, टर्की है, कुवैत है, इन सबसे बाउंड्री लगती है इनकी। और रजाका लेक, जिसको लेक मिल्प भी कहते हैं या सॉल्ट लेक कहते हैं, ये इराक की दूसरी सबसे बड़ी लेक है। और एक पूरा वैली है यहाँ जो आप यहाँ देख सकते हैं, लेक रजाका, हबनियार और लेक थार थार। तो इस तरह की कई सारी लेक्स इस रीजन में। ये आपको ये याद रहे कि अच्छा इस तरह की लेक रजाका लेक जो है वो इराक में पाई जाती है, रजाजा लेक। इसको याद अगर करना हो तो आप किसी चीज़ से एसोसिएट कर लें इसको। तो ये लेक असल में वही जो यूफ्रेटिस में फ्लड आते थे उसको कंट्रोल करने के लिए बनाया गया था रिजर्वेयर के रूप में, कि बाद में बाद में सिंचाई का काम भी इससे कर पाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और अब ये सूख रही है। यूफ्रेटिस जिस नदी की बात मैंने करी, साउथ वेस्ट एशिया की सबसे लंबी नदी है जो तुर्की में शुरू होती है और इराक से होते हुए सीरिया तक जाती है। रिसेंटली पानी इसमें घट गया, पॉल्यूशन बढ़ गया, तो अब ये सूखती जा रही है। इराक की लोकेशन मैंने आपको बताई कहाँ पर है, कौन सी रिवर्स यहाँ से फ्लो करती हैं, इंपॉर्टेंट सिटी कौन कौन सी है, मोसुल, अल बसरा, बगदाद, किरकुक, अल नजफ, ये सारी जो शहर है आप हर देश के तो याद कर नहीं सकते, तो फिर क्या क्या रिक्वायरमेंट है कि इराक की जानी जाए कि देखिए जहां अगर कोई विवाद चल रहा है, अभी अगर यूक्रेन में विवाद चल रहा है तो कीव कहाँ है ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। डॉनबास रीजन कहाँ है वो आपको पता होना चाहिए, वो लोकेशन यूपीएससी पूछ सकती है, कहीं युद्ध छिड़ा हुआ तो भाई वो आपको जानकारी होनी चाहिए। अफगानिस्तान के शहर और आपको यूक्रेन के शहर देके कंफ्यूज कर दिया जाएगा, बताइए इनमें से कौन सा शहर यूक्रेन का है या कौन सा शहर रशिया का है, क्योंकि वहाँ न्यूज़ में वो चीज़ रह रही है। तो इराक में अक्सर आईएसएस और जो बार बार अटैक्स होते रहते हैं, तो उस चक्कर में ये चीज़ें न्यूज़ में थी। कहाँ पर है? वेस्टर्न एशिया में है, इसकी राजधानी बगदाद है, इंपॉर्टेंट सिटीज़ तो मेंशन हो ही गई। टिग्रिस और यूफ्रेटिस दो बड़ी नदियाँ हैं जो यहाँ से बहती हैं। और जाती कहाँ है? तो शत अल अरब जो कि पर्शियन गल्फ में है, ठीक है। ये बातें हो गई रजाजा लेक के बारे में। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल के बारे में, यानी मगरमच्छ के बारे में। तो सॉल्ट वाटर मगरमच्छ जो मिलता था वियतनाम और चाइना में, वो वहाँ एक्सटिंक्ट हो चुका है क्योंकि ह्यूमन इंटरफेरेंस की वजह से। तो दो जो तेईस स्पीसीज हैं लिविंग क्रोकोडाइल की, उनका लार्जेस्ट स्पीसीज है ये सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, India में भी मिलता है ये। और इसकी खास बात ये होती है कि इसको सॉल्टी कहते हैं, एस्चुरीज में भी मिलता है। अब सॉल्टी या जो सॉल्ट क्रोकोडाइल्स होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होते हैं और अभी वर्तमान में काफ़ी मात्रा में बाकी देशों में पाए जाते हैं। वियतनाम, चाइना में, में ऑब्वियसली एक्सटिंक्ट हो गए हैं, पर बांग्लादेश से लेके Malaysia, India, Indonesia, Philippines, Papua New Guinea, Australia, Solomon Islands, इन सभी एरियाज पे इनका हैबिटेट है, तो बड़ा हैबिटेट है। और स्टिल इनका जो है आईयूसीएन रेड लिस्ट में लीस्ट कंसर्न है। इंपॉर्टेंट इसलिए है, आप मुझे बताइए जो घड़ियाल है जो इनसे मिलते जुलते होते हैं, घड़ियाल का आईयूसीएन स्टेटस क्या है? घड़ियाल इज क्रिटिकली एंडेंजर्ड और India ने एक प्रोजेक्ट चलाया था घड़ियाल को बचाने के लिए कि घड़ियाल की जनसंख्या India में 99% तक गिर, गिर गई थी। तो इस तरह की कंफ्यूजन ना रहे कि अगर सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल पूछा जा रहा है तो वो लीस्ट कंसर्न है, जबकि घड़ियाल जो है मिलता जुलता पर वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है और रेड लिस्ट में आता है। प्रोटेक्शन घड़ियाल और क्रोकोडाइल को दोनों को मिली हुई है शेड्यूल वन के अंतर्गत कंप्लीट प्रोटेक्शन। India में नेटिव भी है, India में मगर क्रोकोडाइल मिलते हैं, घड़ियाल मिलते हैं, तो ये बातें हो गई। India में किस लोकेशन पे मिलते हैं ये? तो सुंदरबन, भितरकनिका नेशनल पार्क और अंडमान निकोबार आइलैंड्स पे हमें सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल्स देखने को मिलते हैं। ये फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल्स भी होते हैं कुछ यार, कि हम यहाँ स्पेसिफिकली सॉल्ट वाटर की बात कर रहे हैं, इसलिए आपको नदियों में भी कभी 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 क्रोकोडाइल दिखते थे कई इलाकों में, तो वो ये अलग है, ये लीस्ट कंसर्न में है, ठीक है। इनका लॉस क्यों हो रहा है? हैबिटेट लॉस, क्योंकि फिशिंग एक्टिविटीज़ और मेडिसिनल पर्पजेज के लिए इनका शिकार किया जाता है, इनके चमड़े के लिए इनका शिकार किया जाता है। और एक तो इनके प्रति लोगों में दुर्भावना होती है कि इंसानों को खा जाता है, पर ऐसा नहीं, इंसानों को ऐसे ही नहीं खा जाते हो। पर ये बेसिक कहानी है सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल की। तो हमने अभी तक सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल के बारे में जाना, हमने जाना रिकॉनेसेंस एयरक्राफ्ट कौन सा, चार फाउंडेशन एग्रीमेंट कौन कौन से हैं, और सबसे बड़ी बात हमने इराक के बारे में जाना, रजाजा लेक के बारे में जाना। एक शॉर्ट रिव्यू मैंने दे दिया आपको, चार चीज़ें क्लियर हैं या नहीं। फिर बात आती है ऑम्बड्समैन की, जो इंडियन रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर है गिरिराज सिंह, उन्होंने एक नया ऐप शुरू किया Ombudsman app, ombudsperson app basically, ताकि जो नरेगा है उसकी जानकारी के लिए। अब ऑम्बड्समैन असल में स्वीडिश वर्ड ऑम्बड्समैन से बना है, जहां पर उसका मतलब होता है कि एक रिप्रेजेंटेटिव। अगर हिंदी में आमतौर पर बताऊं, जो लो, लोकपाल आपने सुना होगा, वही लोकपाल ही ऑम्बड्समैन होता है, जिसका काम क्या होता है, ये देखना कि भाई शिकायत कोई आई है तो क्या ठीक से काम हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो उन शिकायतों को इन्वेस्टिगेट करने के लिए ऑम्बड्समैन नियुक्त किया जाता है, जिसे लोकपाल नियुक्त किया जाता है। तो ऑम्बड्समैन नियुक्त किया, एक ऐप बनाई गई है फॉर नरेगा। और ये जो खास बात है, ये इन्वेस्टिगेशन प्राइवेट लोग भी कर सकते हैं, वो भी रख सकते हैं, गवर्नमेंट को तो रखना ही चाहिए क्योंकि वो अकाउंटेबल है लोगों के प्रति। तो ये ऐप जो है, ये जो भी मनरेगा में अगर कोई ढिलाई हो रही है उस पर ध्यान रखेगी। अभी जो सिस्टम है उसमें फिजिकल फॉर्म में कंप्लेन लिखनी होती थी या कंप्लेन के डिस्पोजेबल फिजिकल फॉर्म में होता था। अब कंप्लेन ताकि डिजिटली हो पाए, ईजिली हो पाए, उसके लिए ऑम्बड्समैन ऐप बनाया गया फॉर नरेगा। अब यहाँ पॉइंट ये है कि अक्सर आपको लगेगा नरेगा के लिए ऑम्बड्समैन क्या बनेगा, अब तो स्टेट सिटी सेंटर के लिए बनता है, तो वो कंफ्यूजन ना हो, इसलिए हम ये डिस्कस कर रहे हैं कि भाई ऑम्बड्समैन नरेगा के लिए भी लॉन्च किया गया, स्पेसिफिकली एक ऐप लॉन्च करी गई है जिसके तहत पता लग सके कि भाई क्या कहानी है और उसके खिलाफ जो भी कंप्लेंट पे इन्वेस्टिगेशन होना होगा वो हो पाएगा। तो इससे एक बेहतर तरीके से ऑम्बड्समैन जो है वो काम भी कर पाएंगे अपनी ड्यूटी को और बेहतर तरीके से जो कंप्लेन है उन तक पहुंच पाएगी। ये बात हो गई ऑम्बड्समैन ऐप की जो नरेगा के लिए बनाई गई है, ठीक है। आगे बात आती है सस्टेनेबल सिटीज़ India प्रोग्राम की। सस्टेनेबल सिटीज़ India प्रोग्राम असल में हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि भाई किसने लॉन्च करा है, कौन काम कर रहा है इसके ऊपर। तो एक एमओयू साइन हुआ है दो ऑर्गेनाइजेशंस के बीच में, एक world economic forum, important body है, न्यूज़ में रहती है, क्वेश्चन आते हैं, और दूसरा India की एक थिंक टैंक है urban affairs, national institute for urban affairs, NIUA। National institute of urban affairs असल में दिल्ली बेस्ड एक थिंक टैंक है, हैबिटेट सेंटर में इनका ऑफिस है। तो इनका काम बेसिकली ये है कि देखते हैं कहाँ से जो अर्बन सिस्टम है उनमें क्या Governance या स्ट्रक्चरल चेंजेस किए जा सकते हैं, उसके ऊपर ये थिंक टैंक काम करता है। इन्होंने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के साथ एग्रीमेंट किया है, एमओयू साइन किया है, ताकि कैसे बेहतर तरीके से सस्टेनेबल सिटीज़ डेवलप की जाए जिनमें कि डीकार्बोनाइजेशन पे फोकस किया जा सके, ज़्यादा क्लीन और सस्टेनेबल सिटीज़ बनाई जा सके। इसके लिए कोशिश करेंगे कि इमिशन कैसे घटाया जाए, ग्रीन चीज़ें कैसे अडॉप्ट की जाएँ और इलेक्ट्रिसिटी को कैसे और ज़्यादा रिजिलियंट सिस्टम बनाया जाए इलेक्ट्रिसिटी का, ताकि ट्रांसमिशन लॉस ना हो, ताकि वो बेहतर तरीके से काम करे, ताकि और ज़्यादा डीकार्बोनाइज हो जाए इंडियन सिटीज़। डीकार्बोनाइज कैसे होंगी, इसके लिए दो चीज़ें करने वाले हैं, एक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का सिटी स्प्रिंट प्रोसेस और दूसरा टूल बॉक्स ऑफ सॉल्यूशंस। पहली देखते हैं what is city sprint process. City sprint process असल में मल्टी सेक्टोरल प्रोसेस है, जहां अलग-अलग एरिया से लोगों को बुलाया जाएगा, बिजनेसेस हों, गवर्नमेंट हो, सिविल Society लीडर्स हों, उनको बताया जाएगा कि भाई कैसे हम क्लीन इलेक्ट्रिफिकेशन कर सकते हैं, कैसे जो इलेक्ट्रिक्स इलेक्ट्रिकल प्रोसेस है उसमें जो लॉसेस हो रहे हैं उसको हम घटा सकते हैं।
Again I am repeating, city sprint process कौन लॉन्च कर रहा है? ये लॉन्च कर रहा है World Economic Forum with National Institute for Urban Affairs, ठीक है, इनके बीच में एमओयू साइन हुआ है। तो ये असल में जो प्रोसेस है वो है किसका? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का, जिसके थ्रू आप अलग-अलग सेक्टर स्टेक होल्डर्स वर्कशॉप करेंगे, लोगों को बताएंगे कैसे आप जाके बेहतर तरीके से क्लीन इलेक्ट्रिफिकेशन कर सकते हैं, बेहतर सर्कुलेशन कर सकते हैं। दूसरा है टूल बॉक्स ऑफ सॉल्यूशन। इसके तहत जो स्प्रिंट प्रोसेस की बात हमने की, हम कैसे इलेक्ट्रिफिकेशन को और ज़्यादा बेहतर बनाएंगे, उसके लिए जो टूल्स चाहिए होंगे उसमें लगभग दुनिया भर के 200 एग्जाम्पल कैसे किसी ने क्लीन इलेक्ट्रिफिकेशन किया। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप कभी दिल्ली में चांदनी चौक या उस इलाके पे गए होंगे, कहीं भी आप किसी भी India के शहर में जाए तो जो इलेक्ट्रिक तारें बिछी होती हैं, जो झुरमुट लगे होते हैं, उसमें बहुत सारा एक तो चोरी होती थी और काफ़ी ट्रांसमिशन लॉस होता था। उसको बेहतर तरीके से कैसे सप्लाई किया जाए, उससे लॉसेस घटेंगे, और कैसे हम चाहे पैनल्स लगाएं या जो भी करें जिससे हम और ज़्यादा एनर्जी सिस्टम को ग्रीन कर पाएँ। ऐसे कुछ अगर चीज़ें अडॉप्ट कर सकते हैं कहीं से, तो वो सारे बातें इसमें एडिट होती हैं, टूल बॉक्स फॉर सॉल्यूशंस। और ये 110 सिटीज़ को लेके इन्होंने एक डेटाबेस बनाया हुआ है। ये दो चीज़ें का यूज़ करते हैं ये सस्टेनेबल सिटी बनाने के लिए। तो ये सस्टेनेबल सिटी India प्रोग्राम है जिसमें रेलेवेंट पॉलिसी बिजनेस मॉडल्स को देखा जाएगा जिससे एमिशन घटे और बेहतर एयर क्वालिटी और जॉब क्रिएशन हो, और फिर उनको टूल बॉक्स ऑफ सॉल्यूशन में डाला जाता है, दुनिया भर को दिखाया जाता है। तो जैसे दिल्ली या अहमदाबाद या मुंबई, यहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं जो इस लायक है कि उनको भी इस सॉल्यूशन टूल बॉक्स में डाला जाए तो उनको भी ऐड किया जाएगा ताकि बाकी दुनिया में कोई और देश चाहे तो उनको रेप्लिकेट कर पाए। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का एक और जो कंसर्न है वो है net zero carbon cities mission, जिसके तहत ये ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना चाहते हैं जिसमें पूरी तरह से क्लीन इलेक्ट्रिसिटी हो और उसकी सर्कुलेशन हो, ताकि शहरों में जितना कम कार्बन उत्सर्जन हो उतना कम हो। अब National Institute for of Urban Affairs क्या है, ये हमने डिस्कस कर ही लिया, 1976 में बनाया गया था। एक थिंक टैंक है जो कि अर्बन प्लानिंग और डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करता है। India की ऑर्गेनाइजेशन है ये, एक थिंक टैंक है, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, याद रखिए। अगला आर्टिकल बात करता है लचित बोरफुकान के बारे में। इंडियन प्रेसिडेंट ने इस बार बोला है कि साल भर सेलिब्रेशन होंगी इनकी 400वीं जो जन्मदिन की वर्षगांठ है उसके उपलक्ष्य में। लचित बोरफुकान प्रसिद्ध हैं क्योंकि अहोम किंगडम के ये एक कमांडर थे। इनके अंतर्गत ही अहोम किंगडम ने मुगलों को हराया था इन 1671 epic battle of Saraighat. Saraighat की जंग में कमांड कर रहे थे अहोम किंगडम की तरफ से और इनकी ही लीडरशिप में मुगलों को हराया था। तो क्या चीज़ें आपको याद होनी चाहिए कि लचित बोरफुकान कौन है, एक अहोम कमांडर, किस वॉर के लिए रेलेवेंट है, बैटल ऑफ सरायघाट कब हुई थी 1671 और कहाँ हुई थी, तो on the banks of Brahmaputra on in Guwahati. तो इनको इनकी बहादुरी और इनके जो वॉर टैक्टिक्स थे काफ़ी प्रसिद्ध थे, गुरिल्ला वॉरफेयर हो गया, मिलिट्री इंटेलिजेंस हो गया, और ये सब चीज़ों का इस्तेमाल करते हुए उन्होंने मुगलों को हराया था। एक और स्पेसिफिक बात थी इनकी कि इन्होंने एक अच्छी खासी नेवी डेवलप की थी। नेवी ऐसी जो ब्रह्मपुत्र रिवर जो है इतनी बड़ी, उस पर इनलैंड ट्रांसपोर्टेशन, इनलैंड वॉरफेयर का भी इस्तेमाल करती थी। नदियों के ऊपर ही आपके सब बेड़े जा रहे हैं, तो समुद्र के अलावा इसका भी काम किया था। तो ये खास बात है कि इन्होंने नेवल एरियाज में काफ़ी इन्वेस्टमेंट करी थी, काफ़ी अच्छी अपनी फोर्सेस बिल्ड करी थी, और इसीलिए India के नेवल फोर्सेस को जब स्ट्रॉन्ग किया गया तो इनको एक इंस्पिरेशन की तरह देखा जाने लग गया कि भाई India को में उस समय में जब कोई किंगडम ऐसा था जो इनलैंड रिवर्स पे वाटरवेज का इस्तेमाल करता था लड़ाई के लिए और ट्रांसपोर्टेशन के लिए, तो अभी तो India को करना ही चाहिए। इसीलिए इन, इनके नाम पर एक गोल्ड मेडल भी है जो एनडीए के बेस्ट कैडेट को दिया जाता है, जो 1999 में शुरू हुआ था, ताकि वो बोरफुकान्स के जो उनकी बहादुरी है और जो उनके सेक्रीफाइसेस हैं उसे सीख सकें। पॉइंट ये है, कहाँ के कमांडर थे, किन से लड़ाई लड़ी, स्पेसिफिक खास बात क्या, नेवी पे उन्होंने काम किया था, हाँ किया था। India में बहुत कम लोगों ने क्या काम किया था, मुगलों ने भी नहीं किया था, ना ही मराठास ने किया था। तो it's a rare thing जो हमें पता होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं national strategy for addictive additive manufacturing policy. Additive manufacturing policy होती क्या होगी भाई, क्या है एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी? अभी तो क्या है ना कि आप कुछ बनाते हो तो कैसे बनाते हो, कोई चीज़ आप लाए और आपने ईंट बना दी, घर बना दिया। लेकिन अब एडिटिव टेक्नोलॉजी होगी जहाँ थ्री डी का इस्तेमाल करके, रोबोटिक्स का इस्तेमाल करके आप कोई चीज़ डिज़ाइन करते हो, फिर उसको मैन्युफैक्चर करते हो, जो रियल वर्ल्ड में एग्जिस्ट करती है उसको पहले कंप्यूटर पे आप बनाते हो, फिर उसको वैसे ही प्रोड्यूस कर देते हो। और इन सब चीज़ों में अब दुनिया आगे की तरफ बढ़ रही है, तो इसलिए जो ministry of electronics and information technology है उसने अपना पूरा स्ट्रेटजी प्लान बनाया पॉलिसी का, ताकि India एक ग्लोबल हब बन पाए एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग डेवलपमेंट का। इसमें जो इसकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज़ हैं, आई पी आर्स हैं, या कैसे इसको डेवलप करने के लिए बेहतर इकोसिस्टम बनाया जा सकता है, उसके ऊपर फोकस किया जाएगा। कोशिश ये है कि India 5% ग्लोबल जो एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग है उसका मार्केट कैप्चर कर पाए, जो कि अराउंड वन बिलियन डॉलर तक का हो जाएगा 2025 तक, अगर India 5% कैप्चर कर पाता है तो। इन, इसमें 50 नए India स्पेसिफिक टेक्नोलॉजी, 100 नए स्टार्टअप्स, 500 नए प्रोडक्ट, 1 लाख न्यू स्किल्ड मैन पावर इसमें बढ़ाने की आवश्यकता है बाय 2025। क्या स्ट्रेटजीज होगी इसमें? पीपीपी मॉडल को फॉलो किया जाएगा, प्राइवेट सेक्टर पब्लिक सेक्टर मिलकर काम करेंगे, अवेयरनेस बढ़ानी होगी, देखना पड़ेगा कि कहाँ कहाँ पे एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग बेहतर तरीके से काम कर सकती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका किसी व्यक्ति के हाथ काम नहीं कर रहा है या हाथ किसी वजह से कट चुका है, तो हम बेहतर तरीके से एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग का यूज़ करके एक बायोनिक हैंड क्रिएट कर सकते हैं, उन प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। कई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, कई ऐसी टेक्नोलॉजिकल डिवाइसेस हैं जो India स्पेसिफिक बड़ी रिक्वायरमेंट है, क्योंकि India में इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है, इतना ज़्यादा पॉल्यूशन है, तो क्या ऐसे इनोवेटिव सॉल्यूशन क्रिएट किया जा सकते हैं, उन सब पे फोकस होगा इसके अंतर्गत। तो ये स्ट्रेटजी बनाई गई है। इसके लिए एक नेशनल सेंटर भी बनाया जाएगा जो कि एग्रीगेटर का काम करेगा, यानी जहाँ जहाँ के नॉलेज सेंटर्स हैं, जहाँ जहाँ जो रिसर्च हो रहा है उसको एक जगह एकत्रित करेगा, ताकि अगर भविष्य में कोई रिसर्च करना चाहे तो उस रिसर्च का फ़ायदा उनको भी मिले। ठीक है, सेक्टर स्पेसिफिक सेंटर्स भी खोले जाएंगे ताकि अलग-अलग सेक्टर्स में इस टेक्नोलॉजी का कैसा इस्तेमाल किया जा सकता है उसके ऊपर फोकस किया जाए। तो क्या है ये एडिटिव टेक्नोलॉजी? वही बात जो मैंने बताया, थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट बनाया जाए थ्री डी मॉडलिंग के साथ, कि पहले आप कंप्यूटर पर बैठ के मॉडल कर रहे हैं कोई चीज़, फिर उसको थ्री डी के थ्रू मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। तो ये कंप्यूटर द्वारा कंट्रोल होता है, थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट होता है। इसमें India की मैन्युफैक्चरिंग और इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन को रेवोल्यूशनाइज करने की काबिलियत है। अभी तक India मैन्युफैक्चरिंग में बहुत पीछे है, लेकिन ये सेक्टर जो नया नया उभर रहा है, क्योंकि India के पास ऑलरेडी कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में काफ़ी महारत है, तो India अपनी उस एक्सपर्टीज़ को यूज़ करके इस सेक्टर में और आगे बढ़ सकता है। कैसे ये डेवलप होता है, ये रहा थ्री डी एक मॉडल लेंगे, उसके ऊपर आप स्लाइसिंग करेंगे, फिर आप लेयर्स बना के उसको फाइनली प्रोड्यूस करेंगे। ये अटल टिंकरिंग लैब, लैब का एग्जाम्पल जहाँ पर इस तरह से ऐसा किया करके थ्री डी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर किया जाता है। अब थ्री डी जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी नॉर्मल और सस्ता भी हो गया है, तो पॉसिबल है कि India इस पर और ज़्यादा खर्चा कर पाए और इसको और ज़्यादा डेवलप कर पाए। फिर बात आती है कोर्बेवैक्स वैक्सीन की। कोर्बेवैक्स वैक्सीन असल में हाल ही में उसको इमरजेंसी ऑथराइजेशन दी है डीजीसीआई ने। तो वैक्सीन को कौन ऑथराइज कर रहा था कोवैक्सीन की, या कोई भी वैक्सीन जो अगर कोविड के लिए थी तो उसको कौन ऑथराइज कर रहा था? DGCI, drugs controller general of India. इन्होंने कॉर्बेवैक्स को दी है मंजूरी, जो कि 12 से 18 साल के बच्चों को दी जाएगी। इसको मैन्युफैक्चर कौन कर रहा है इस वैक्सीन को? बायोलॉजिकल ई लिमिटेड, बीई, जो हैदराबाद की कंपनी है। इसके बाद ये India का पहला indigenously developed receptor binding domain protein sub unit vaccine होगी। क्या? Receptor binding domain, R B D, R B D protein sub unit vaccine. अब क्या होती है आरबीडी प्रोटीन वैक्सीन? तो ये जो आपकी आरबीडी वैक्सीन होगी ये अलग इसलिए है कि इसके साथ होता यह है कि एक, जैसे मान लीजिए कोविड के लिए वैक्सीन दी जा रही है, तो कोविड पैथोजन जो वायरस है उसका एक पैथोजन जो कि बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, यानी जो बिल्कुल भी निष्क्रिय है, जो कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, उसको लिया जाएगा और बॉडी तक पहुंचाया जाएगा, ये देख के कि वो बॉडी में इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट कर सके। सिर्फ इतना ही वो काम आएगा कि भाई वो कि वो पैथोजन ले जाके आपके अंदर जो इम्यूनिटी है आपकी वो दिखते पहचान जाए, अच्छा ये इम्यूनिटी हमें डेवलप करनी है इसके लिए। तो असल में जब वो वायरस आपको अटैक करे तो पहले से आपकी बॉडी तैयार हो उसके प्रति अपना इम्यूनिटी डेवलप करने के लिए। इसमें और बाकी वैक्सीन में फ़र्क ये होता है कि ये जो हमने बोला ना आरबीडी, रिसेप्टर बाइंडिंग डोमेन जो हो, ये असल में कोविड कोविड नाइन का ही एक प्रोटीन का एक सैंपल लेगा, एक पैथोजन लेगा जो कि पहले से बिल्कुल बेकार सा है, लेकिन इतना है कि वो अगर आपकी बॉडी में आया तो बॉडी इम्यून सिस्टम बना सके, तो वो आपके बॉडी पर नुकसान होने की संभावना बहुत कम है, क्योंकि बच्चों को दी जा रही है तो इसलिए ज़्यादा सेफ है, ज़्यादा बेहतर है। हेपेटाइटिस बी में अभी तक जो है वही यही सिस्टम यूज़ होता है, रिसेप्टर बाइंडिंग डोमेन वाला आरबीडी सिस्टम यूज़ किया जाता है। बाकी जो अभी हमने देखा एमआरएनए वाले वैक्सीन भी थे जो डिटेल में डिस्कस पहले हो चुके हैं। तो ये थर्ड वैक्सीन है जो India में डीजीसीआई ने अप्रूव की है, किन के लिए? बच्चों के लिए। इससे पहले दो और कोवैक्सीन और जाइडस का जाइकोविड ऑलरेडी अभी तक अप्रूव हो चुका है, लेकिन अभी जो बच्चों को दिया जा रहा है उन्हें सिर्फ कोवैक्सीन की ही वैक्सीन दी जा रही है। जाइडस का जो है जाइकोव अभी शुरू नहीं हुआ। इसके अलावा ये तीसरी वैक्सीन है which is Corbevax. किस टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रही है, कौन सा सिस्टम यूज़ कर रही है? It is receptor binding domain RBD.
और ये पहली वैसी वैक्सीन है। ठीक है, ये बातें हो गई। तो चलिए देखते हैं आपको कितना आज याद रहा है। सबसे पहले salt water crocodile is in red list endangered, true या false. Nettur Petti is a handicraft ornamental box created by traditional craftsman in Kerala. Razzaza lake is huge lake in eastern Africa. Fire ready formula is by UNEP. Corbevax vaccine is manufactured by Serum Institute of India. कितने सही कितने गलत? आई होप आपने सारे सही किए होंगे। अगर बेसिकली बात करें तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ India कौन सी वैक्सीन बनाती है? कोविशील्ड बनाती है। और ये तो ऑब्वियसली ट्रू है। रजाजा लेक ईस्ट अफ्रीका में नहीं है, रजाजा लेक तो इराक में है जो हमने पढ़ा। और salt water crocodile least concern है, ना कि एंडेंजर्ड है। तो ये थी आज की डिस्कशन। आई होप आपको अच्छी लगी हो। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and keep on watching onlyias.